हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक नई वीडियो में। तो आज हम लोग बात करेंगे कि कभी-कभी lioness lion से लड़ती क्यों है। तो दोस्तों ये जो बात है ना टॉपिक, ये आप लोगों को जान लेना चाहिए, क्योंकि कई बार आप देखेंगे जो lioness और lion जो एक ही झुंड के होते हैं वो लड़ते हैं। आखिर क्यों लड़ते हैं, इस वीडियो को आप एंड तक देखिए, आप समझ जाएंगे आखिर तक।
अब तो उठ जा भाई, उठ उठ।
ठीक है यार, उठ गया ना।
तो जो नंबर पहली चीज़ है कि शेरनी lion से, शेर से क्यों लड़ती है। दोस्तों सबसे पहला रीज़न है कि अगेन एंड अगेन मेटिंग। हाँ दोस्तों, ये एक रीज़न होता है कुछ लायंस में जिनको बार-बार मेट करना होता है, जबकि एक बार उनके पास बेबीज़ होने के बावजूद वो बार-बार मेट करते हैं। दूसरा क्या रीज़न होता है दोस्तों, दूसरा रीज़न ये है कि खाने के लिए लड़ाई हो जाती है कभी-कभी, क्योंकि शेर जो होता है वो थोड़ा सा अपना एटीट्यूड दिखाता है, दूसरे मतलब झुंड के दबदबा बना के रखता है। तो कभी-कभी कुछ शेरनियाँ ना उससे लड़ने लग जाती है खाने के लिए, क्योंकि वो शिकार वो पकड़ती हैं और जो ज़्यादा हिस्सा होता है ना वो शेर खा जाता है। तो एक रीज़न ये हो गया। दोस्तों ये जो दो पॉइंट्स हो गए ना, ये मेनली शेरनियाँ शेर से लड़ती हैं इस वजह से। पर दोस्तों अब हम लोग जान लेते हैं कि पहाड़ी शेरों से कभी-कभी शेरनियाँ क्यों लड़ती हैं। जब एक झुंड पे एक शेर का कब्जा हो जाता है, ये बात को मैं आप लोगों को पहले भी एक बार बता चुका हूँ, पर जिन लोगों ने नहीं जानी है वो फिर से सुन लीजिए। दोस्तों असल में होता ऐसा है कि जो एक शेर होता है वो जब दूसरा झुंड जीतता है तो वो छोटे बच्चों को मार देता है। तो उन बच्चों को बचाने के लिए वो शेरनियाँ अपनी जान को जोखिम में डालती हैं। जिन शेर।